Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम लोग पाइथन पैटर्न प्रोग्राम्स में सिक्स्थ टाइप ऑफ प्रोग्राम देखेंगे। सो पाइथन प्रोग्राम में अभी ये वाला पैटर्न कैसे ड्रॉ करते हैं, right? So just like the previous patterns, पुराना पैटर्न की तरह हम लोग इसको भी क्या करेंगे, पहले टेबल फॉर्मेट में कॉपी करेंगे, एक एक सेल में एक स्टार प्रिंट करेंगे इन दिस वे। सो अभी क्या करेंगे, so first we will be dividing this table into rows and columns. ये टेबल को हम लोग रोस एंड कॉलम्स में डिवाइड करते हैं। ये कंसिडर करो this will be rows, row one, कितने रोस कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, row one, row two, row three, row four and row five. Total number of rows पाँच हो गया। कॉलम्स कितने हैं, column one, column two, column three, column four and column five. So total number of columns भी पाँच आ गए। अभी रोस कितने हैं, total number of rows is equal to five, total number of columns वो भी हमको पाँच आ गए। अब मुझे क्या करना है, मेरा टेबल में स्टार कौन सा कौन सा रोस एंड कौन सा कॉलम्स में प्रिंट करना है। सो फर्स्ट वन हम लोग क्या करेंगे, first we will be concentrating on this stars. अब ये वाला स्टार्स कैसे प्रिंट करते हैं, एंड देन हम लोग क्या करेंगे, ये वाला स्टार कैसे प्रिंट करेंगे। सो नेक्स्ट वन, ये वाला स्टार्स कैसे प्रिंट करेंगे। In third step we will be printing ये वाला स्टार्स। सो तीसरा स्टेप में ये वाला स्टार्स प्रिंट करेंगे। तो फर्स्ट वन क्या है, फर्स्ट हमको क्या करना है, I want to print the stars in this way. तो रो वन, अगर मेरा रो वन है, सारे कॉलम्स में मेरे को स्टार्स प्रिंट करना चाहिए। If when row is equal to one, अगर मेरा रो वन है, सारे स्टार्स कौन सा कौन सा कॉलम्स में स्टार्स प्रिंट करना चाहिए, सारे कॉलम्स मेरे को स्टार्स प्रिंट करना पड़ेगा। सेकेंड वन, सेकेंड कंडीशन क्या है, when column is equal to one, अगर मेरा कॉलम वन है तब भी मेरे को सारे रोस में स्टार्स प्रिंट करना चाहिए। I want to print stars in all the rows. ठीक है, यहाँ पे दो इफ कंडीशंस आएगा। If column is equal to one, you have to print all the stars. If row is equal to one, I have to print all the stars. तो कॉलम वन होंगे तो भी सारे स्टार्स प्रिंट करना है, रो वन होंगे तो भी स्टार्स प्रिंट करना है। अब ये वाला पार्ट हो गया। नेक्स्ट वन क्या चाहिए, I want to print these stars, right? I want to print these stars. अभी क्या करेंगे हम लोग, फर्स्ट कौन सा रो में कौन सा कॉलम में चाहिए, right? When row is equal to two, कौन सा कॉलम में स्टार चाहिए, I want star in fourth column.
राइट यहाँ पे अगर आप row is equal to two देखोगे if you see this row two में ये जो स्टार है, ये फोर्थ कॉलम में आ रहा है रो नंबर टू पे आ रहा है। एंड ये वाला जो देखेंगे हम लोग रो नंबर थ्री में column number three row number four में कॉलम नंबर टू राइट अभी हम लोग क्या करेंगे? Row number row number two में कॉलम नंबर फोर पे आ गए रो नंबर थ्री में कॉलम नंबर थ्री पे आएगा। रो नंबर फोर में कॉलम नंबर टू पे प्रिंट करना चाहिए। राइट ये ऑर्डर में मेरे को प्रिंट करना चाहिए। So if we look at this order अगर हम लोग ये वाला ऑर्डर को देखेंगे, ये रो एंड कॉलम को हम लोग अगर कंपेयर करेंगे तो row plus column if I do this row plus column two plus four the result will be six three plus three the result will be six मतलब ये तीनों रोज में एक कॉमन चीज़ आता है हमको। ये तीनों रो के लिए एक कॉमन चीज़ आएगा that is the addition of row and column will be getting the same number row and column को ऐड किया तो हमको सेम आउटपुट आता है, छह आएगा। सो, अगर मैं रो प्लस कॉलम छह होता है उसकी जगह स्टार प्रिंट किया तो सफिशिएंट हो जाएगा। Right when row plus column is equal to six I want to print a star that's all we will get the triangle that we want ये तीसरा ट्रायंगल आएगा मतलब तीसरा लाइन आएगा। Now let us write the logic for this one अभी लॉजिक क्या है? First one for row in total number of rows कितने कंसिडर किया था? सिक्स फाइव कंसिडर किया है। सो वन कॉमा सिक्स क्योंकि रेंज में वन टू फाइव मतलब प्लस वन लेना पड़ेंगे। Sorry I row in range of not rows in range of one comma six next one column लिखना है। फॉर कॉलम वो भी हमको पाँच तक चाहिए range of one comma six तो ये फॉर के अंदर मेरे को for loop if condition apply करना है। कंडीशन क्या है? If row number is equal to one अगर मेरा रो नंबर वन है, मेरे को क्या करना है? स्टार प्रिंट करना चाहिए। Right so row number one होंगे तो मेरे को स्टार प्रिंट करना है। बाकी सारे स्टार मेरे को एक ही लाइन में प्रिंट करने के लिए एंड स्टेटमेंट लिया हम।
अगर ये नहीं, if row is not equal to one, I just want to print empty spaces, क्योंकि जहां जहां पे हमको स्टार्स चाहिए उसकी जगह वो छोड़ के बाकी सारे लोकेशंस में मेरे को स्पेसेस ही प्रिंट करना चाहिए। So end is equal to this one. तो जैसा मेरा फर्स्ट फॉर लूप कंप्लीट होगा, before going to the next loop I just need to break my end statement. इसके लिए प्रिंट स्टेटमेंट लिया हमने, empty print statement. So if I execute this one, अगर मैं ये प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता हूं, हमको रो वन पे सारे कॉलम्स में स्टार्स आएगा, मतलब एक स्ट्राइट लाइन में स्टार्स प्रिंट होंगे, प्रिंट होना चाहिए। देखो पहले एग्जीक्यूट करके देखो, स्ट्राइट लाइन में स्टार प्रिंट हो गया, सिक्स लिया था फाइव पे आ गए। अब मेरे को क्या है, कॉलम वन पे चाहिए। सो कॉलम वन पे क्या है, एल एफ कंडीशन यूज कर रहा हूं, L F column is equal to is equal to one, row one नहीं, अगर कॉलम वन है क्या वो चेक करना है। If column is equal to is equal to one, वहां पे भी मेरे को स्टार प्रिंट करना पड़ेगा, comma end is equal to space. Now we will get inverted L shape. Column one में भी सारे स्टार्स आएंगे, कॉलम रो वन में भी सारे स्टार्स आएंगे इस वे में। देखो आ गए। अब तीसरा क्या है, मेरे को ये वाला मैच करना चाहिए। तो वो कंडीशन क्या कंसिडर किया था हम लोग, L F row plus column is equal to six. Row plus column is equal to six. I again need, again need to print star. वापस मेरे को स्टार प्रिंट करना है। End is equal to this one. Now you will get the triangle that we want. अब ये वाला स्टेटमेंट हमको एग्जीक्यूट हो जाएगा। देखो आ गया स्टार। तो this is our program, ये हमारा लॉजिक है। तो ये वाला ट्रायंगल पैटर्न प्रिंट करने के लिए, राइट। तो यहाँ पे क्या है, ये सारे स्टैटिक है। If you want to make them as dynamic, you can make them as dynamic. तो पहले आपको रोज डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो अगर आपको डायनामिक रखना है, पहले आपको रोज डिक्लेयर करना पड़ेगा, कितने रोज का ट्रायंगल चाहिए या कितने रोज का आपका पैटर्न चाहिए। So int of input of enter the number of rows, enter the number of rows. तो यहाँ पे सिक्स की जगह रोज कंसिडर करते हैं हम लोग, रोज प्लस वन, यहाँ पे रोज प्लस वन। तो जहां जहां पे सिक्स है वहां वहां पे हम लोग प्लस वन लेंगे। सो प्लस वन यहाँ पे क्यों ले रहा है? So whenever I am taking five by five triangle, अगर मैंने यहाँ पे क्या किया था, फाइव बाई फाइव ट्राइंगल लिया था, सो फाइव बाई फाइव रोज के लिए रो प्लस कॉलम कितना आया, फाइव प्लस वन सिक्स आया है, राइट। अगर सिक्स बाई सिक्स लेते हैं हम लोग, सिक्स बाई सिक्स लेंगे तो रो प्लस कॉलम हमको सेवन आता है। एट सेवन बाई सेवन लेते हो if you take a seven by seven triangle seven by seven shape आपको प्रिंट करना है, सब रो प्लस कॉलम आपको एट आएगा। सो, मेरा रो कितना यहाँ पे पाँच है, इसलिए फाइव प्लस वन ले रहा हूँ, राइट। यहाँ पे हमने row total number of rows five consider किया है, इसलिए हमने रो प्लस वन किया था। यहाँ पे मेरे को आउटपुट ही सिक्स चाहिए था, इसलिए डायरेक्टली रो प्लस वन लिया है। सो डायरेक्टली आप save this one and run this one, इसको सेव करके रन करो। टोटल नंबर अभी सिक्स ले रहा हूँ, आ गया सिक्स बाई सिक्स की, राइट। सो ऐसे आप लोग प्रिंट कर सकते हैं। इफ यू वांट, अगर हमें चाहिए इतना इतने एलिफ कंडीशंस लेने का जरूरत भी नहीं है, एक ही इफ कंडीशन में और ऑपरेटर यूज करके कर सकते हैं हम लोग, राइट। एक ही इफ कंडीशन में और operator are if row double is equal to one और column double is equal to one और row plus column double is equal to rows plus one, तो डायरेक्टली सिंगल स्टेटमेंट में हो जाएगा, वो आप ट्राई कीजिए, ठीक है। जस्ट और स्टेटमेंट से आप कंबाइन कर लो, राइट। Thank you.